बच्चों, ये क्वेश्चन नंबर 72 है of the book Ts Grewal edition 2022 और चैप्टर का नाम है अकाउंटिंग फॉर शेयर कैपिटल। ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं इसके सॉल्यूशन को आपको एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। इसमें मेरे इंस्टा के दो या तीन वीडियो रील्स लग जाएंगी, बट इन तीन रील्स के अंदर मैं आपको उसको बहुत ढंग से समझा दूंगा। तीनों को सीक्वेंस वाइज देखिएगा बच्चों। क्वेश्चन कुछ इस तरह से है कि गौरव ने अप्लाई किया था पाँच हज़ार शेयर्स के लिए जिनकी फेस वैल्यू दस रुपये है और जो कि ढाई रुपये प्रीमियम पे इशू किए गए थे पर शेयर, लेकिन गौरव को अलॉट किए गए थे केवल दो हज़ार पाँच सौ शेयर्स प्रोराटा बेसिस पे। अब उसने एप्लीकेशन मनी जो कि तीन रुपये पर शेयर था वो तो पे कर दिया, लेकिन वो अलॉटमेंट मनी नहीं पे कर पाया जो कि साढ़े चार रुपये थी, जिसमें ढाई रुपये प्रीमियम के भी इंक्लूडेड थे। और जब उसने दो रुपये की फर्स्ट कॉल नहीं पे करी तो उसके शेयर फॉरफीट कर दिए गए। आखिरी कॉल जो कि तीन रुपए की है वो मांगी नहीं गई है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। और बाद में इसके फॉरफीट शेयर्स को आठ रुपये पर शेयर का बेच दिया गया, री इशू कर दिया गया फुली पेड अप मानते हुए। आपको एंट्रीज पास करनी है for the forfeiture as well as for the reissue of these forfeited shares. ये क्वेश्चन स्पेशल क्यों है वो आपको अभी मैं अपनी वर्किंग से समझा दूंगा। ये इतना आसान क्वेश्चन नहीं है जितना बच्चों का नजर आता है। वो ये एक ऑर्डिनरी फॉरफीचर रीइशू और गेन वाला क्वेश्चन नहीं है ये। It's a very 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 important question बच्चों। सॉल्यूशन अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। फॉरफीचर की एंट्री से पहले बच्चों आइए कॉल्स इन अरियर अलॉटमेंट कैसे निकाला जाएगा, क्योंकि हमारा जो डिफॉल्टर है गौरव, इसको प्रो रेटा बेसिस पे शेयर अलॉट किए गए थे, तो इसका अलॉटमेंट का अरियर जितना आम आदमी का आया करता है जिसको फुल अलॉटमेंट होता है शेयर्स का, उससे हमेशा कम आएगा, क्योंकि प्रोराटा वालों का कुछ पैसा एक्स्ट्रा पहले से ही एप्लीकेशन से अलॉटमेंट में जा चुका होता है। तो उसके लिए हमें यहाँ पर गौरव के अप्लाइड शेयर और अलॉटेड शेयर दोनों पता है, पाँच हज़ार और ढाई हज़ार। ठीक है बच्चों, तो देखिए गौरव ने कितना एप्लीकेशन मनी एक्स्ट्रा दिया था जो अलॉटमेंट में गया होगा। उसने मांगे थे पाँच हज़ार शेयर, उसे मिले हैं ढाई हज़ार शेयर, तो इसका मतलब उसने ढाई हज़ार शेयर्स का पैसा एक्स्ट्रा दिया होगा एप्लीकेशन पे, जो कि आया साढ़े सात हज़ार रुपये, जिसे आगे अलॉटमेंट में फॉरवर्ड कर दिया गया होगा। तो अब उसे अलॉटमेंट में देना है ढाई हज़ार इंटू साढ़े चार, क्योंकि ढाई हज़ार उसके अलॉटेड शेयर हैं, साढ़े चार अलॉटमेंट बनी है, यानी कि ग्यारह हज़ार दो सौ पचास, और उसमें से सात हज़ार पाँच सौ जो उसका एप्लीकेशन से अलॉटमेंट में आया था सेकंड स्टेप से, उसे माइनस कर दीजिए। इसका अलॉटमेंट का अरियर आया केवल तीन हज़ार सात सौ पचास। अब उसे प्रीमियम देना है अलॉटमेंट पे ढाई हज़ार इंटू ढाई, यानी कि छः हज़ार दो सौ पचास। ठीक है बच्चों, अलॉटमेंट का अरियर है तीन हज़ार सात सौ पचास और अलॉटमेंट जो प्रीमियम देना है वो छः हज़ार दो सौ पचास। अब इसकी क्या इंपॉर्टेंस है वो अगले वीडियो में डिस्कस करूंगा।
तो बच्चों हमारा अरियर ऑन अलॉटमेंट है 3750 और प्रीमियम पेबल ऑन अलॉटमेंट है सिक्स थाउजेंड टू हंड्रेड फिफ्टी। अगर अलॉटमेंट का अरियर्स अलॉटमेंट पे दिए जाने वाले प्रीमियम से भी कम होता है, ठीक है बच्चों, इसका मतलब प्रीमियम का भी कुछ पैसा मिल चुका होगा। अब प्रीमियम है, जो है अलॉटमेंट पे वो 6250 है, तो इस 6250 में से इनके डिफरेंस के बराबर प्रीमियम मिल चुका होगा, अरियर और प्रीमियम जितना देना था वो। तो 6250 माइनस सैंतीस सौ पचास, इसका मतलब पच्चीस सौ रुपये प्रीमियम के मिल चुके हैं हमें। तो जब हम इन शेयर को फॉरफीट करेंगे तो प्रीमियम सिर्फ six two five zero debit मत कर दीजिएगा, उसमें से जितना प्रीमियम मिल चुका है, ये पच्चीस सौ रुपये मिल चुका है, ठीक है। अरियर सिर्फ सैंतीस सौ पचास है, प्रीमियम था बासठ सौ पचास, इसका मतलब ट्वेंटी फाइव हंड्रेड प्रीमियम मिल चुका है। ये प्रीमियम डेबिट नहीं होगा वाइल फॉरफिटिंग द शेयर्स. ये ऐसा तब तब होगा जब जब arrear on allotment premium allotment से भी कम है, तो डिफरेंस का अमाउंट प्रीमियम का मिल चुका होता है, उतना अमाउंट प्रीमियम को डेबिट करते हुए माइनस करना होगा। यही चीज़ आप क्वेश्चन नंबर 94 में भी देख सकते हैं, same Ts Grewal edition 2022 में। ठीक है बच्चों, आइए बच्चों फॉरफीचर की एंट्री देख लेते हैं गौरव के शेयर्स की। गौरव पे हैं ढाई हज़ार शेयर्स, एक शेयर जो है वो दस रुपये का जरूर है, लेकिन आखिरी कॉल मांगी नहीं गई है, तो कॉल्ड अप जो है सात रुपये हो जाएगा। ढाई हज़ार इंटू सात होता है सत्रह पाँच सौ। सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व जो उसने नहीं दिया तो ढाई हज़ार इंटू ढाई कर दीजिए, जो कि आता है छः हज़ार दो सौ पचास, मगर पच्चीस सौ मिल चुके हैं जो मैंने अभी आपको समझाया, क्योंकि अरियर अलॉटमेंट प्रीमियम अलॉटमेंट से भी कम है, तो डिफरेंस के बराबर प्रीमियम मिल चुका होता है। यानी ये कह लीजिए जितना अलॉटमेंट का अरियर है उतना ही प्रीमियम डेबिट होगा, पूरा प्रीमियम मत डेबिट करिएगा, सिंपल शब्दों में। ठीक है, फर्स्ट कॉल का अरियर नॉर्मल तरीके से निकाला, ढाई हज़ार इंटू दो पाँच हज़ार रुपये, और शेयर फॉरफीचर अकाउंट में बैलेंसिंग फिगर आ गया बारह पाँच सौ। ठीक है, ऐसे शेयर फॉरफीचर का अमाउंट बैलेंसिंग फिगर के तौर पे निकाला करिए, बाकी सब फिल कर देंगे तो अपना आप ही फॉरफिट अमाउंट सही निकल कर आ जाएगा। सारे शेयर आठ रुपए के बेचे थे, ढाई हज़ार इंटू आठ होता है बीस हज़ार, फुली पेड अप मान के बेचे थे तो कैपिटल में पच्चीस हज़ार, और शेयर फॉरफीचर में जो डिस्काउंट आ गया पाँच हज़ार। अब रही बात गेन निकालने की, तो गेन निकालना बहुत आसान है क्योंकि सारे शेयर इशू हुए थे, तो बारह पाँच सौ माइनस पाँच हज़ार यानी कि सात पाँच सौ आपका गेन आ गया। ठीक है, और जैसे हमने ट्रांसफर कर दिया कैपिटल रिजर्व में, और एंट्री होती है share forfeiture account debit to capital reserve. ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, 72 Ts Grewal edition 2022।